हेलो फ्रेंड्स, मैं ज्योति Special Food Corners में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? I hope सभी लोग अच्छे होंगे और सेफ होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं एक बहुत ही डिफरेंट रेसिपी, बहुत ही इजी वे में बनकर तैयार हो जाती है और कोई भी इसको आसानी से अपने घर पर बना सकता है, बहुत ही लिमिटेड इंग्रेडिएंट्स के साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज की अपनी रेसिपी। लेकिन इससे पहले मैं रेसिपी स्टार्ट करूं, आपसे बोलना चाहूंगी, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और अगर रेसिपी पसंद आती है तो लाइक और शेयर भी करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी रेसिपी।
गैस पर सबसे पहले हमने कढ़ाई रख दी है और उसमें हमने डाला है फॉर्चून ऑयल। मैं सजेस्ट करूंगी ये रेसिपी आप फॉर्चून ऑयल में बनाएं तो बेटर रहेगा, क्योंकि सरसों के ऑयल में क्या होता है, सरसों के तेल की जो धांस होती है वो आती है तो इसमें ज़्यादा अच्छी नहीं लगती है। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे राई। राई का छोंक इसमें लगाना होता है क्योंकि ये वेजिटेबल, अ, हम Seviyan upma बना रहे हैं और उपमा बनाने के लिए जब भी हम यूज़ करते हैं राई का यूज़ करते हैं। तो ये लीजिए राई जो है हमारी फूट चुकी है और, और इसमें अब हम डालेंगे अपने चॉप्ड किए हुए बारीक प्याज। ये मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे और इन्हें मैंने रफली चॉप कर लिया है। तो इनको हम अभी सौटे करेंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा हमें इन्हें ब्राउन नहीं करना है, बिल्कुल लाइट ब्राउन करना है, जिससे कि इसका जो क्रंचीनेस है वो ख़त्म ना हो और जो, अ, Seviyan upma हम खाने में बहुत अच्छा लगे और थोड़ा क्रंचीनेस आए। तो ये दीजिए जो हमारे, अ, प्याज हैं वो ब्राउन हो गए हैं, आप देख सकते हो। अब हम इनमें डालेंगे, अ, मसाले। तो जो मसाले मैंने यूज़ किए हैं वो बहुत सिंपल घर में यूज़ होने वाले मसाले हैं। देखिए नमक, मिर्च, हल्दी और आमचूर, बेसिक मसाले हैं, कोई और मसाला हमने इसमें यूज़ नहीं किया है, इसी से इसका स्वाद बहुत ज़्यादा आ जाता है। लेकिन अगर आप चाहें तो इसमें मैगी मसाला भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी इसका टेस्ट अच्छा आता है। लेकिन आज मैं अभी यही मसाले यूज़ कर रही हूँ। तो ये लीजिए मसालों को हम इसमें थोड़ा सा भून लेते हैं और मसाले भूनने के बाद हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ टमाटर। टमाटर को जब भी हम यूज़ करेंगे तो उसको छिलका उतार कर यूज़ करेंगे, जैसा कि मैंने आपको अपनी हर वीडियो में बताती हूँ। ये देखिए मैंने ये दो मीडियम साइज़ के टमाटर ले लिए हैं और उनका छिलका उतार दिया है, उसके बाद मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ। तो टमाटरों को भी हमें भूनना है। अब टमाटरों को हमें थोड़ा सॉफ्ट करना है, बहुत ज़्यादा भी हमें इसकी ग्रेवी नहीं बनानी है, लेकिन टमाटर सॉफ्ट हो जाए इतना हमें इसे भूनना है। तो ये देखिए हमारे टमाटर जो हैं वो धीरे-धीरे भुनना स्टार्ट हो गए हैं। और ये रेसिपी जो है बहुत ही यूनिक और बहुत ही लाइट रेसिपी है। अगर आपको कभी कुछ हैवी खाने का मन ना करे तब आप इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो अब हम इस, मैंने इसमें यूज़ की हैं कुछ, अ, हरी सब्जियां, जैसे कि शिमला मिर्च और गाजर। आप चाहें अपने पसंद की कोई भी सब्जी यूज़ कर सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल हो, लाइक बीन्स और भी बहुत सी हरी सब्जियां आती हैं, ब्रोकली, जो आप इसमें यूज़ कर सकते हो। आप इसमें सोयाबीन भी यूज़ कर सकते हो।
पर आज मैंने अभी दो ही सब्जियाँ इसमें यूज़ की हैं, जो भी अवेलेबल हो आपके पास वो यूज़ कीजिए। तो सब्जियों को थोड़ा सा हम भूनेंगे, सब्जियों का क्रंचीनेस रहना चाहिए, तो हल्का सा हमें दो मिनट के लिए इसे सौटे करना है चलाते हुए और ये भुन जाएगा। अब इसमें डालने हैं मैंने आलू। ये आलू लिए हैं मैंने और ये कच्चा आलू है, बॉइल्ड नहीं है। इनको मैंने छील के धो के अच्छी तरह से इनको बारीक बारीक कट कर लिया है लंबे लंबे साइज में। आप चाहें तो और भी कोई साइज़ में कट कर सकते हैं जैसा आपको अच्छा लगे, पर मैंने इसे लॉन्ग साइज़ में काटा है because of कि जो सेवियां हैं वो लंबी होती हैं, तो सारी सब्जियां मैंने लंबी लंबी ही काटी हैं जिससे कि खाने में बड़ी अच्छी लगती हैं और देखने में भी अच्छी लगेंगी। तो इसे भी हम थोड़ी देर के लिए भून लेते हैं और इसके साथ मिक्स करते हुए चलाते हुए हम इन्हें थोड़ा सा क्रंची होने तक भून लेंगे। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे सेवियां। तो सेवियां जो ली हैं मैंने रोस्टेड ली हैं, जो कि मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाती हैं रोस्टेड सेवियां। तो आप चाहें अगर आपके पास रोस्टेड ना हो तो उन सेवियों को आप एक चम्मच ऑलिव ऑयल डाल के या फॉर्च्यून ऑयल डाल के उनको रोस्ट कर सकते हैं। तो एक कप के करीब या एक कटोरी के करीब मान लीजिए सेवियां हैं, वो मैंने ले ली हैं। ये मुझे मार्केट से भुनी हुई ही मिली थी। तो इनको भी डाल के अब हम अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे, जिससे कि सारी सब्जियां मसाले इसमें अच्छे से भुन जाएं और एक मिनट के लिए मसालों के साथ भुन जाए। तो ये देखिए मसालों के साथ हमारी जो ये सेवियां हैं वो भुनने लगी हैं। और अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो पानी का जो आपको ध्यान रखना है वो ये कि आपके अगर एक कटोरी सेवियां हैं तो डेढ़ कटोरी आपको पानी डालना है। पानी जो है बहुत ज़्यादा नहीं डालना है और बहुत कम भी नहीं डालना है, इतना डालना है जिससे कि बैलेंस हो जाए और सेवियां गीली ना हो, पक जाए। तो ये लीजिए सेवियां जो हमारी हैं बनकर तैयार है, पानी हमने इसमें डाल दिया है। और ये रेसिपी अगर आप चाहें तो हमसे ऑर्डर भी कर सकते हैं। अगर आप Delhi में रहते हैं तो ये रेसिपी आपको हमारे रेस्टोरेंट Special Food Corner पर Swiggy एंड Zomato पे आप ऑर्डर कर सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड किया है, क्योंकि आपका favourite channel special food corner अब Special Food Corner रेस्टोरेंट भी है जो Swiggy और Zomato पे रजिस्टर्ड है, तो वहाँ से आप इसे मंगवा सकते हैं। तो ढक्कन लगा के हम इसे दो मिनट के लिए पकाते हैं। दो से तीन मिनट के बाद हम इसको चेक करेंगे। तो ये लीजिए तीन मिनट हो चुके हैं। तीन मिनट के बाद आप देखिए हल्का हल्का सा पानी जो है रिड्यूस होने लगा है और मिक्स होने लगा है। तो इसे थोड़ा सा हिला देंगे अच्छे से, जिससे कि ये नीचे लगे नहीं, और इसे फिर से दो मिनट के लिए पकाएंगे। तो ये पकने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लेती हैं, चार से पाँच मिनट में आपकी जो सेवियाँ हैं वो बनकर तैयार हो जाती है पानी डालने के बाद। तो ये देखिए पाँच से छः मिनट हुए हैं और जो सेवियाँ हैं बिल्कुल बन चुकी हैं। आप देख सकते हैं कितनी अलग-अलग और खिली-खिली बनी है, देखते ही मुंह में पानी आ रहा है और ढक्कन खोलते ही बहुत ज़बरदस्त खुशबू भी आ रही है। तो आप इनका टेक्सचर देख के जान सकते हैं कि कितनी टेस्टी बनी है। तो अब बिना टाइम गवाए हम इसको फटाफट से सर्व कर लेते हैं और सर्व करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि ये लुक वाइज कैसी लग रही हैं।
तो ये थी हमारी आज की रेसिपी जो कि आप लोगों ने देखा कितनी इजीली बनकर रेडी हो गई। आप घर में इसे इजीली बना सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं। तो इस रेसिपी को ज़रूर एंजॉय कीजिए और मुझे बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मुझे आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। तब तक के लिए गुड बाय। मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट रेसिपी में।